नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स देखिए, आज विश्वकर्मा पूजा का दिन है। तो सुबह सुबह लग गए हैं मेरे पति जी अपना गाड़ी धोने के लिए। तो आज के दिन जितने भी लोहा लंकड़ होते हैं, जितने भी लोहे का सामान होते हैं, सभी को धो मांज करके उसको पूजा किया जाता है। तो यहाँ पर शुरुआत कर दिए हैं धोने मांजने के लिए। यहाँ पर संतू और सूरज लग गए हैं होटल को धोने के लिए। तो ये लोग भी अपने अपने काम पर लगे हुए हैं। आज के दिन सभी को खुशी खुशी से अपना काम करते हैं। जितने भी लोहे होते हैं, मशीन होते हैं, चाहे साइकिल, गाड़ी जो भी होता है, सभी को अच्छे से धो धा करके उसको पूजा करते हैं खुशी खुशी से और बहुत उत्सुक होते हैं सभी को इस दिन का इंतज़ार करते हैं। तो मैं भी लग गई हूँ अपने काम में, साफ़ सफ़ाई में। वो लोग अपना काम कर रहे हैं साफ़ सफ़ाई की, लोहा लंकड़ की, और मैं अपना घर की। तो मैं कल ही लिपाई कर दी थी, बाहर में अंदर नहीं लिपाई की थी क्योंकि आज लिपना ही पड़ता, इसलिए मैं नहीं लिपाई की हुई थी। और आज मैं सभी को इधर उधर जितने भी सामान है सभी को हम एक जगह रखते रहे हैं, जहाँ जहाँ रखना है वहाँ पर। उसके बाद लिपाई कर दे रहे हैं। तो आज अभी खाना वाना नहीं बनेगा जल्दी क्योंकि पूजा नहीं हुआ है। तो आज पूरे घर की साफ़ सफाई की जाती है। जितने भी मतलब रूम है सभी को साफ़ करूँगी अभी मैं। जितने भी रूम होते हैं सभी को साफ़ सफाई किया जाता है क्योंकि पूजा होती है उस टाइम साफ़ सफाई ही अच्छा लगता है। कोई भी पूजा हो साफ़ सफाई ही अच्छा लगता है पूजा के टाइम में। तो मैं भी लग गई हूँ यहाँ पर साफ़ सफाई करने में। तो कल आधा मैं की थी, आप लोग देखे होंगे वीडियो में कि मैं कल भी पूजा के नाम से साफ़ सफाई की हुई थी। और और यहाँ पर देखिए मैं जब सामान को इधर उधर कर रही थी तो वहाँ पर थोड़ा सा मिट्टी निकल गया था, वहाँ पर हम मिट्टी लगा दी। उसके बाद यहाँ पर रोशनी नहीं उठी है तो बिछौना हम नहीं उठाए हैं और यहाँ पर लिपना शुरू कर दिए हैं हम। पूरे घर की झाड़ू करने के बाद मैं अभी सभी को लिपाई कर दूँगी। तो झाड़ू करते जा रहे हैं और लिपाई भी करते जा रहे हैं। यहाँ पर बोरा सब इधर उधर रखा हुआ है, इसको भी हम अपने साइड पर रख देंगे। तो घर दरवाज़ा लिपने में तो बहुत ही अच्छा लगता है। जब पूजा की दिन होती है उस दिन तो और भी खुशी मिलती है घर दरवाज़ा साफ़ सफाई करने में। तो अभी मैं अंदर रूम का लिपाई कर रही हूँ। अभी रोशनी नहीं उठी है तो हम बिछौना भी नहीं उठाए हैं, उसको बाद में हम उठा देंगे। रोशनी का थोड़ा तबीयत ख़राब है तो मैं उसको जल्दी नहीं उठाती हूँ, उसका सर्दी जुकाम हो गया है और सभी का हो गया है, मेरा भी हो गया है। फिर भी मैं कर रही हूँ काम, लेकिन जब पूजा की नाम आती है ना तो कोई भी मतलब कोढ़िया नहीं लगता है, हम काम करने लगते हैं, काम से नहीं डरते हैं जब पूजा के नाम आ जाती है तो। और हम औरतों का तो होता है कि साफ़ सफ़ाई का काम ज़रूरी होती है तो कोढ़िया भी होने से कोई हमारे लिए कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए हम जितने भी मेरा मतलब जितने भी मुझे ठीक लगा उतना टाइम हम बहुत ज़्यादा काम किए हैं। और सभी काम को मुझे ही करना पड़ जाता है, लिपाई, घर की घर की खाना वाना बनाना, क्या करना, क्या नहीं, जो भी होता है सभी मेरे ही भरोसा होता है। इसलिए मैं सो जाऊँगी तो मेरे तो सभी काम चले जाएँगे पानी में, इसलिए मैं नहीं सोती हूँ जल्दी। तबीयत भी ख़राब हो जाती है तो थोड़ा थोड़ा बहुत को मैं सहन कर लेती हूँ। और बच्चे लोग होते हैं कि वो लोग को तो क्या पता, वो लोग बता भी नहीं सकते हैं क्या होता है क्या नहीं। और सर्दी ज़ुकाम में पूरा शरीर दर्द होने लगता है, इसलिए हम समझ जाते हैं कि सर्दी ज़ुकाम में सभी को पूरा बदन दर्द करता है, हाथ पैर टटाने लगता है तो इसलिए हम बच्चे लोग को उतना जल्दी नहीं उठाते हैं जब तबीयत ख़राब हो जाता है तो। फिर बाद में उठा करके गर्म पानी करके ब्रश उरश करवा करके खाना वाना पिला करके मैं दवा खिला देती हूँ। लेकिन अभी टाइम नहीं हुआ है उठने की, लगभग छः साढ़े छः बजे होंगे इस टाइम तो मैं जल्दी नहीं उठाई हूँ। और उठ जाएगी तो फिर हम गर्म पानी कर देंगे उनके लिए, फिर वो धोआ मंजा करके हम घर में है दवा, हम पहले ही ख़रीद करके रखे हुए हैं, लेकिन दवा खाती उस टाइम ठीक रहता है, फिर सर्दी है ना जल्दी निकल मतलब भागता नहीं है। सर्दी जब तक अंदर का जो होता है बलगम वो नहीं निकलता है सब, तब तक लगा रहता है सर्दी। तो यहाँ पर देखिए अंदर का रूम हम लिपाई कर दिए थे, उसके बाद ये बाहर का रूम है तो पहले मैं झाड़ू करके बाहर निकाल लेती हूँ। यहाँ पर रोहन आया था, बोल रहा था कि मम्मी हमको कब तुम मुझे खाना खिलाओगी, मुझे भूख लग रहा है। हम बोले कि रुको थोड़ा सा, यहाँ पर केवल लिपाई करनी है। फिर संतू बोला कि चलो हम तुमको घुमाने ले जाते हैं, फिर उसके साथ चला गया। फिर मैं लिपाई कर रही हूँ यहाँ पर। तो सभी जगह मेरा लिपाई हो गया है, बस यहाँ पर लिपाई करनी है दरवाजे के पास। तो यहाँ पर थोड़ा सा गाढ़ा ही हम देते हैं गोबर, क्योंकि यहाँ पर निकलते घुसते हैं तो जल्दी यहाँ पर घिस जाता है ज़मीन। तो मिट्टी और गोबर मैं यहाँ पर ज़्यादा ही देती हूँ, थोड़ा गाढ़ा है, गाढ़ा मतलब गाढ़ा बनाती हूँ यहाँ पर। और यहाँ पर दरवाजे पास हम लिपाई कर दे रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर तो हम कल लिपाई कर ही दी थी, इसलिए हम नहीं लिपाई करेंगे यहाँ पर। बस झाड़ू कर देंगे पूरे आँगन को। और उधर चांदनी बर्तन धो रही है, आप लोग को दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पर ढेर सारे कचड़े दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि दो, दोनों रूम का भी कचरा है और यहाँ का भी कचरा, और अभी मशीन के नीचे भी है बहुत सारा कचरा।
क्योंकि इसको उठा करके नहीं झाड़ू करेंगे तो यहाँ पर फंस जाता है, फिर निकलता नहीं है, इसलिए हम उसको उठा लेते हैं अच्छी तरह से। उसके बाद हम यहाँ पर झाड़ू करते हैं तो सभी कचरा निकल जाते हैं। तो अभी हम इसको उठा लेंगे और अच्छे से झाड़ू कर देंगे यहाँ पर। और यहाँ पर बैठने उठने के लिए बहुत ही अच्छा जगह है, तो हम यहाँ पर साफ़ सफाई करते रहते हैं। दिन भर में कई बार यहाँ पर झाड़ू करना पड़ता है। बच्चे लोग यहीं पर खेलते हैं, रोहन भी बैठ जाता है यहीं पर, कभी-कभी तो कोड़ देता है ज़मीन को, फिर छाबना पड़ता है हमको। और चाकू पकड़ लेता है, चाहे तो कोई भी डंडा वगैरह पकड़ लेता है और कोड़ देता है। और आजकल तो बहुत ज़्यादा मतलब थोड़ा सा बड़ा हो रहा है ना, जैसे बड़ा हो रहा है तैसे ये अपना मतलब ये भी करने <laughs> लगता है, थोड़ा सा परेशान भी कर देता है कभी-कभी। और कभी-कभी तो बहुत ही अच्छा रहता है, परेशान नहीं करता है। तो उधर का झाड़ू हो गया है और इधर का आज बारिश नहीं हुई है तो इसलिए थोड़ा सा सूखा लग रहा है। आज जब लगातार बारिश होता है तो बाहर निकलने का मन भी नहीं करता है। घर में रहो तो घर पर ही रहने का मन करता है और बाहर तो बाहर ही, क्योंकि बारिश में भींगने का मन भी जल्दी नहीं करता है। और जब भींग जाते हैं तो सूखा इस मतलब सूखा जगह जाने का मन नहीं करता है। तो ऐसे ही होता है बारिश के दिन में। तो आज तो धूप निकला हुआ है, अच्छी अच्छी धूप निकली है। तो आज कपड़े उपड़े भी धोने के लिए अच्छे मौका मिला है, पर हम धो नहीं पाते हैं क्योंकि सर्दी जुकाम से ठीक नहीं लगता है। आज हम पूजा का दिन है फिर भी हम नहीं नहाएंगे क्योंकि थोड़ा ठीक नहीं लग रहा है हमको। बस पूरे घर की साफ़ सफाई हम कर दिए, सभी काम हो गया मेरा। फूल भी लेकर के आए थे, बच्चा लोग लेकर आए थे, संतोष सूरज सब फूल तोड़ करके। और ये अपना तैयारी कर रहे हैं पूजा करने की। तो सभी जितने भी निकालने जैसा था उसको सभी को निकाल लिए हैं, धो धा लिए हैं। और पूजा की थाली लग गई है, तो अभी पूजा करने के लिए बैठ जाएंगे ये। तो सभी पूजा वूजा हो जाने के बाद सभी कोई खाना वाना खाएंगे। तो मैं खाना नहीं बनाई हूँ, मैं नहीं नहाई आज क्योंकि ज़्यादा ही मेरा सर दर्द होने लगा है। तो हम सोचे कि नहीं नहाएंगे, फिर नहीं नहाए। नहाने का मन तो किया था लेकिन मैं नहीं नहाई। यहाँ पर पूजा शुरू हो गया है तो ये पूजा कर रहे हैं। इधर उधर तो बहुत ज़्यादा लोहे हैं लेकिन सबको निकालना तो संभव नहीं है। जहाँ जहाँ पर लोहा रखा हुआ है वहीं वहीं पर पूजा कर दे रहे हैं। जितने भी कोड़ी टांगा बैसला जो भी होता है, हथौड़ी सब रिंच वगैरह जो भी है निकालने जैसा है बाहर सभी को निकाल लिए हैं। और उसके बाद यहाँ पर पूजा कर रहे हैं सभी को, लेकिन धो दिए हैं। और जहाँ बड़ा बड़ा सामान है वहीं पर पूजा कर दिए, पानी वानी छिड़क दिए और उसके बाद टीका उका लगा दिए। तो यहाँ पर हम हमारा यही मेन चीज़ है, हमारा विश्वकर्मा का यही चीज़ हमारे लिए मेन होता है। यहीं पर सभी औजार बनाए जाते हैं, जितने भी लोग बनवाने के लिए आते हैं तो यहीं पर बनाया जाता है और यहीं पर हमारा सारे काम होते हैं हम विश्वकर्मा लोगों की। तो मेन चीज़ हमारे यही होती है, तो इन्हीं को पूजा कर रहे हैं। देखिए।
और इसी में सभी काम होता है हमारा। जितने भी औज़ार बनाने के लिए देते हैं लोग, सबको वहीं पर बनाते हैं। उसके बाद देखिए ये गाड़ी की पूजा हो रही है। यहाँ पर बच्चे भी खुश हैं और मैं वीडियो कर रही थी, शर्मा शर्मा करके पूजा कर रहे थे ये। तो देखिए अभी पूजा हो गई है गाड़ी की भी और इसी तरह से सभी पूजा हो ही जाता है। सब जगह लोहे हैं, वहीं पर सब जगह कर ही देते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर बना रही हूँ सब्ज़ी तो खाना मैं चढ़ा दी हूँ और सब्ज़ी काट रही हूँ, परवल, आलू और बरी का सब्ज़ी बनेगा। तो अभी मैं छील के काट के बना दूँगी और यहाँ पर पूजा होने के बाद देखिए मिठाई वगैरह पड़े हुए हैं तो सभी को अभी प्रसाद भी बांटना है। तो पहले मैं सब्ज़ी चढ़ा देती हूँ और उनके पापा है सो प्रसाद ही बांटेंगे, अभी काटेंगे, उसके बाद बांटेंगे। तो यहाँ पर मैं सब्ज़ी बना देती हूँ क्योंकि सभी कोई अभी भूखे हैं, कोई खाना नहीं खाए हुए हैं। तो खाना बन गई है मेरा, बस सब्ज़ी बनानी है। तो मैं चढ़ा देती हूँ अभी सब्ज़ी। तो सब्ज़ी में हमारी वही परवल, आलू और बरी का सब्ज़ी बनेगा। तो मैं कुछ ढूंढ रही थी यहाँ पर, चक्कू या तो कुछ ढूंढ रही थी प्याज काटने के लिए। फिर मैं यहाँ पर पानी डाल देती हूँ धोने के लिए और उसके बाद यहाँ पर तेल भी डाल देंगे, अभी गर्म हो जाएगा तो ये प्रसाद बांट रहे थे। फिर काटने के लिए चाकू ये भी ढूंढ रहे थे। चाकू से निकाल लेते हैं नारियल को, फिर छोटे छोटे टुकड़े में काट करके सभी को बांट देते हैं। तो अभी बोल रहे थे कि मैं छोटा सा ही निकाल रही हूँ, प्रसाद बांट रही हूँ थोड़ा थोड़ा फिर तुम लोग अपने से बना करके खा लेना। ऐसे बोल रहे थे तो हम बोले थे ठीक है, जितना निकाल ले सकते हो उतना निकाल लो, फिर बाद में हम लोग निकाल लेंगे। तो मैं यहाँ पर प्याज काट रही हूँ, प्याज नहीं काटी हुई हूँ और अभी हम सब्ज़ी चढ़ाएँगे और सभी के लिए हम खाना बनाएँगे। अभी बच्चे सब भी उपवास मतलब सभी कोई नहीं खाए, कोई नहीं खाए हैं, क्योंकि सुबह में हम खाना बना ही नहीं थे। और बच्चे लोग भी खुश के मारे इधर उधर घूम रहे थे, क्यों कोई बेल पत्ता ला रहे थे, कोई फूल ला रहे थे, क्यों कोई माला बना रहे थे, क्या कर रहे थे, सभी कोई अपने अपने खुशी में मगन थे। तो इसलिए खाना की ओर किसी का ध्यान ही नहीं था। तो अच्छी बात है, पूजे में सभी को मिल बांट करके पूजा करनी चाहिए और सभी को ध्यान देनी चाहिए, क्योंकि एक बार आता है साल में हमारा ये, हमारे ही मतलब हमारे लिए यही मेन धर्म होता है विश्वकर्मा लोगों के लिए। तो हम विश्वकर्मा में से हैं तो इसलिए हमारा ये धर्म हमें मनाना ज़रूरी पड़ जाती है। तो अभी हम डाल दिए हैं सोयाबीन बरी और इसको भूंज लेंगे। तो पूजा तो सभी के लिए बराबर होता है, चाहे कोई भी जाति प्रजाति को हो, पूजा सभी के लिए बराबर होता है, भगवान एक होते हैं, ऐसा नहीं समझना चाहिए कि मेरा ही ये पूजा है। और यहाँ पर देखिए दे रहे थे मेरे लिए प्रसादी, तो हम ले लिए। उसके बाद बोल रहे थे कि खाओ, तब ऐसे बोल रहे थे तो हम खाएँगे बोल के बोले फिर खाते हैं। तो हम प्रसाद खाने लगे हैं और मेरा सब्जी भी बन रहा है।
तो थोड़ा सा कैमरा इधर नहीं दिखाई दे रहा था तो मैं कैमरा कैमरा को थोड़ा घुमा दी। और यहाँ पर देखिए मक्का भी बॉयल किए हुए थे, कल लेकर के आए थे बाज़ार से, जब पूजा के सामान खरीदने गए हुए थे तो उस टाइम लेकर के आए थे, तो इसे भी बॉयल कर दिए हैं। तो अभी खाना जब तक नहीं बना है सब्जी खाना, तब तक इसको नाश्ता कर लेंगे और जब खाना वाना बन जाएगा तो हम खाना खिला देंगे सभी को। तो यहाँ पर ठंडा होने के लिए हम निकाल दिए हैं मक्का को और अभी हम सब्ज़ी चढ़ाने के लिए तेल भुजिया भून रहे हैं, मतलब बरी का। उसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज। तो प्याज को पहले काट लेते हैं, टमाटर नहीं है, टमाटर नहीं लाए हैं बाज़ार से, तो बिना टमाटर का सब्ज़ी बनेगा और मसाला वाला सब्ज़ी बनेगा। तो यहाँ पर ये ठंडा हो गया है, सभी कोई खा लेंगे, अभी नाश्ता कर लेंगे, तब तक मेरा सब्ज़ी खाना भी बन जाएगा। तो देखिए मेरा भुंजिया मतलब बरी भुंजा गया है, उसको हम निकाल लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर सब्ज़ी डाल दिए हैं परवल आलू की, तो इसको हम अच्छे से पका लेंगे। उसके बाद मसाला डालेंगे और इसमें हम डाल देंगे नमक और इसको ढक देंगे कुछ देरी तक, तो पक जाएगा जल्दी ही। और टमाटर नहीं है तो हम टमाटर नहीं डालेंगे, बिना टमाटर वाला ही सब्ज़ी बनेगा आज। तो इसको हम ढक देंगे, पकेगा तो इसमें हम मसाला डालेंगे। तो तब तक हम इसका इसका पकने तक हम मसाला तैयार करेंगे, पेस्ट बनाएँगे। तो देखिए हमारा ये पक के तैयार है, तो इसमें हम मसाला डालेंगे पेस्ट बना करके। तो देखिए हम इसमें सभी मसाला डाल दिए थे, जो जो डालना था सभी को मिक्स किए थे। उसके बाद
नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। तो विश्वकर्मा पूजा के शुभ अवसर पर सभी को बहुत बहुत सारी शुभकामनाएँ। तो देख लिया आप लोगों ने हम लोग कैसे मनाते हैं गांव के लोग विश्वकर्मा पूजा। सभी लोहे को धो धो करके, नहा धो करके उसको पूजा किया जाता है। और सभी जगह ऐसे ही होता है होगा, लेकिन गांव की नियम मैं बता रही हूँ। तो गांव की आप लोग देख लिए हम लोग कैसे मनाते हैं। तो गांव में इसी तरह से मनाया जाता है। सभी कोई सभी लोहे लंकड़ को धो लेते हैं, चाहे जो भी हो, किसान हो चाहे कोई भी हो, जिसके घर में लोहे की चीज़ होते हैं सभी कोई धो लेते हैं, उसके बाद पूजा किया करते हैं। तो ऐसे ही मनाते हैं गांव में। तो चलिए और इसी तरह से हर साल आए हमारे लिए विश्वकर्मा पूजा और सबके लिए खुशी लेकर के आए, आशीर्वाद दे भगवान सभी को सुखी संपत्ति दे। तो चलिए और मिलेंगे इसी तरह से अलग अगले वाला वीडियो में कुछ अलग वीडियो लेकर के। तो चलिए तब तक के लिए बाय बाय।